100% आपके घड़ तो तक्ये का इस्तमाल होता ही होगा चलो आज देखते हैं इसे फेक्टरियों में कैसे बनाया जाता है सबसे पहले बड़े कपड़े के लेकर उस पर तक्ये का सिप बनाया जाता है और फिर इसे इस मसीन द्वारा कट कर दिया जाता है और फिर इन तक्यों को पाट को एक साथ सीला जाता है और अच्छे तरिके से सिलने के बाद इससे दूसरे बंदे भी ट्रांसफर कर दिया जाता है अब वह इस मसीन को उपर काफी सारा रोई रखता है और ये सारे रूई इस मसीन के द्वार आटमेटिक इस तकीये के अंदर चले जाते हैं और फाइनली इसे दूसरे बंदी भी ट्रांसवर कर दिया जाता है और फिर इस तकीये के लाश सेप को भी सील दिया जाता है और फिर सारे रूल को एक साथ मिलाने के लिए इसे पटका जाता है और अच्छे तरीके से वियस्तित कर देने के बाद अभी से एक पन्नी में फिट कर दिया जाता है और फाइनली इसे एक कूट में रख दिया जाता है और ऐसी करकर हमारा तकिया बनकर त्यार हो गया